बच्चों, ये जो क्वेश्चन आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो, ये नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम 2021 में आया था, यानी कि jnvst 2021 में ये एग्जाम ये एग्जाम में पूछा गया था ये सवाल। अब इस सवाल में आपको देखने में लग रहा होगा कि बहुत छोटा सा सवाल है, ठीक है, हाँ सवाल छोटा सा ही है, लेकिन इसके पीछे जो कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है ना, आज हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे, बिल्कुल बेसिक से उठाऊंगा और तुम्हें यहाँ लेके आऊंगा, ठीक है। तो पहले छोटे छोटे क्वेश्चन से हम लोग चलेंगे, उसके बाद से थोड़े एडवांस लेवल के अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें प्रैक्टिस हमारी खूब सारी होने वाली है। इस कॉन्सेप्ट पे बेसिस एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो तुमसे छूट जाएगा, ठीक है। पूरी मस्त एकदम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन को सबसे लास्ट में लेंगे, जैसा कि मैं हर बार करता हूं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग कॉन्सेप्ट सीखेंगे। ये सबसे पहले हम लोग कॉन्सेप्ट सीखेंगे कि भाई साहब ये अंकित मूल्य का कॉन्सेप्ट क्या है, मार्क प्राइस वगैरह किसको बोलते क्या है, सबसे पहले शुरू में तो यही सीखेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हो या फिर sainik school की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे कोर्सेज द्रोण स्कूल ऐप पे जाकर के ले सकते हो। द्रोण स्कूल का ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है स्टोर सेक्शन में, और यहाँ आप देख सकते हो कि sainik school का भी कोर्स है, नवोदय का भी कोर्स है, नवोदय के 50 मॉडल पेपर्स के सीरीज वगैरह सारी चीजें यहाँ पे पड़ी हुई हैं, राइट। चलो, तो ये sainik school का जो कोर्स है वो भी एक साल के लिए है। अर्जुन बैच हमने शुरू किया है जो कि नवोदय विद्यालय के लिए नया बैच हमारा है अर्जुन नाम से, तो इसको आप ले सकते हो। ये बहुत मस्त बैच है, एकदम चल रहा है लगातार, डीएलपीज वगैरह सॉल्व हो रही हैं लाइव है ना। तो और इसके अलावा sainik school का भी ये चीज़ है और टेन मॉक टेस्ट है, फिफ्टी मॉडल पेपर्स है, तो आप इनमें से कोई सा भी एक चूज कर सकते हो या फिर मल्टीपल आप इसमें चीज़ें ले सकते हो, ठीक है। चलो, तो अभी हम लोग कॉन्सेप्ट जानते हैं। पहली बात तो ये जानते हैं कि भाई साहब ये मार्क्ड प्राइस है क्या एक्चुअल में। मार्क्ड प्राइस मतलब जो अंकित मूल्य है क्या। देखो, आप गए दुकान पे फ्रिज खरीदने, रेफ्रिजरेटर खरीदने, ठीक है। अब इसका ये तो भाई खुला हुआ फ्रिज है, ठीक है, अब इस पे थोड़ी नहीं लिखा रहेगा प्राइस। मान लो कि इसका ये डब्बा है, इस डब्बे पे लिखा हुआ है मान लो बीस हजार रुपए। कितना लिखा हुआ बेटा? बहुत महंगा फ्रिज, बीस हजार रुपए। मान लो डब्बे पे लिखा हुआ बीस हजार रुपए, तो जो चीज डब्बे पे लिखा हुआ है यही अंकित मूल्य है। क्या गुरु जी क्या बात कर रहे हो? हाँ जी बिल्कुल, ये इसका क्या है, अंकित मूल्य है। अंकित मूल्य यानी कि मार्क्ड प्राइस, समझ रहे हो, मार्क्ड प्राइस। ये किसका है, कितना है, मार्क्ड प्राइस, या फिर आप इसको बोल सकते हो प्रिंटेड प्राइस। क्या बेटा, प्रिंटेड प्राइस, प्रिंटेड प्राइस, ठीक है। तो प्रिंटेड प्राइस बोलो या फिर मार्क्ड प्राइस बोलो या फिर अंकित मूल्य बोलो, बात वही है। अरे बात समझ में? जैसे आपने देखा होगा ना एमआरपी ऐसे लिखा हुआ होता है कि MRP maximum retail price is equal to मान लो कि बीस हजार लिखा हुआ है, एमआरपी बीस हजार। तो आपने बोला भैया बीस हजार तो नहीं देंगे, थोड़ा कम में देना हो तो दो। उसने बोला भाई ग्राहक सुबह सुबह आएगा, आया है चला ना जाए। उसने बोला लो दस परसेंट हमें छूट दे दिया तुम्हें, तो बीस हजार पे दस परसेंट छूट दे दिया, यानी कि दो हजार छूट दे दिया, और तुम्हें अट्ठारह रुपये, अट्ठारह हजार रुपये में वो सामान मिल गया। ये फ्रिज कितने मिल गए, अट्ठारह हजार रुपये मिल गया। तो कहने का मतलब यह है कि अट्ठारह हजार में तुमने खरीदा ना इसको, अट्ठारह हजार में खरीदा, तो अट्ठारह हजार दुकानदार के लिए विक्रय मूल्य होगा कि लो भाई मैंने अट्ठारह हजार में बेच दिया, ठीक है। लेकिन जो अंकित मूल्य था, जो उस पर लिखा हुआ था, अंकित मतलब उस पर छपा हुआ मूल्य जो है ना, वो तो बीस हजार था ना।
तो अंकित मूल्य यानी कि मार्क्ड प्राइस इसी को बोलते हैं, जो चीज डब्बे पे लिखा हुआ रहता है, ठीक है। चलो इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं, शुरू में लेते हैं बहुत आसान सा क्वेश्चन बेटा, बहुत आसान सा क्वेश्चन लेंगे, इसके बाद अच्छे अच्छे क्वेश्चन, बड़े बड़े क्वेश्चन से बढ़ेंगे। Marked price of an item is 1500, एक मिनट मैं रेड पेन ले लेता हूं। Of an item is 1500, if the shopkeeper agrees to sell the item at 80% of the marked price, find the selling price of that item. कह रहा है कि एक वस्तु का अंकित मूल्य क्या है, 1500 रुपए है। मतलब डब्बे पे कितना लिखा हुआ है, डब्बे पे एमआरपी कितना लिखा हुआ बेटा, एमआरपी लिखा हुआ है जो है वो है 1500 रुपए, ठीक है, एमआरपी लिखा हुआ 1500 रुपए। यदि दुकानदार को अंकित मूल्य के 80% पर बेचने के लिए सहमत है, अच्छा दुकानदार को नहीं, दुकानदार, यदि दुकानदार वस्तु को अंकित मूल्य के 80% बेचने के लिए सहमत है तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। वही मैंने बोला ना कि सुबह सुबह ग्राहक आया, अब दुकानदार की बोहनी बट्टा, बोहनी बट्टा भी हुआ नहीं है दुकानदार का, उसने बोला भाई साहब 80% में दे ही देते हैं, कम से कम थोड़ा तो फायदा होगा। तो उसने बोला कि ठीक है 1500 इस पे लिखा हुआ है लेकिन तुम 80% पे ले जाओ, तो 80% हम निकाल लेंगे भाई साहब, 1500 का क्या करेंगे, 80% निकाल लेंगे, यानी कि 80 बटे सौ। आइए बात समझ में, 80 बटे सौ, ये दो जीरो से दो जीरो गए, तुम तो गए, तुम्हें जाना होगा। अब पंद्रह बटे एक सौ बीस है ना, पंद्रह बटे एक सौ बीस और एक जीरो तो ऑलरेडी है ही, तो बारह सौ रुपए, यानी अस्सी परसेंट मतलब बारह सौ रुपए उसका क्या हो गया बेटा, विक्रय मूल्य हो गया, विक्रय मूल्य हो गया, यानी कि एसपी हो गया, यानी कि सेलिंग प्राइस हो गया। क्या बात समझ में आ रही है गुरु जी? बात बिल्कुल समझ में आ रही है कि पंद्रह सौ रुपये लिखा हुआ था, वो दुकानदार ने बोला भाई साहब अस्सी परसेंट पे मैं तुम्हें दे दूंगा, तो अस्सी परसेंट में उसने दे दिया, मतलब बारह सौ रुपये में दे दिया, ठीक है। तो यानी कि विक्रय मूल्य हमारा यही हो गया कितना, बारह सौ रुपये, यानी कि सेलिंग प्राइस, राइट। चलो ये बात समझ में आ गई, बिल्कुल क्लियर है। देखो छोटा सा कॉन्सेप्ट है, धीरे धीरे अपना हम लोग बेस मजबूत करके धीरे धीरे अच्छे क्वेश्चंस लेंगे। लेकिन उससे पहले एक चीज मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी आपके लिए एक Mega Offer लेके आ रहा है, जहां पे अगर आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हो, किसके लिए, सीबीएसई बोर्ड के लिए, महाराष्ट्र बोर्ड के लिए एंड यूपी बोर्ड के लिए अगर आप लेते हो तो आपको बहुत ही एक्साइटिंग ऑफर्स मिलने वाले हैं। देख लो क्या क्या है भाई साहब। अगर आप ना आ, अगर आप सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स हो सिक्स से ट्वेल्थ, देखो ये जितने भी ऑफर्स मैं बता रहा हूँ सिक्स से ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए है। तो अगर आप सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आपकी जो एकेडमिक सेक्शन है, सेशन है वो तो स्टार्ट हो ही गया है, तो तैयारी अभी से स्टार्ट कर दो। सब्सक्रिप्शन अगर आप लोगे, अगर आप बारह पंद्रह अट्ठारह मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो चार मंथ्स का आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब इतना तो मिलेगा ही, तो बारह प्लस चार सोलह मंथ हो जाएगा। अगर आप चौबीस छत्तीस अड़तालीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो सिक्स मंथ्स एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। अगर आप सिक्सटी सेवेंटी टू और एटी फोर मंथ्स का लेते हो तो एट मंथ्स आपको फ्री में मिलने वाला है। यह है सीबीएसई बोर्ड के लिए। अगर मैं बात करूं वहीं पे यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए तो महाराष्ट्र बोर्ड के लिए भी है और यूपी बोर्ड के लिए भी ऐसा ही है, ठीक है। ये महाराष्ट्र बोर्ड की अगर मैं बात करूं तो बारह पंद्रह अट्ठारह मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो चार महीने का एक्स्ट्रा फ्री आपको मिलने वाला है, एंड twenty four thirty six and forty eight months का लेते हो तो सिक्स मंथ एक्स्ट्रा आपको मिलने वाला है, ठीक है। इसके अलावा यूपी बोर्ड की वही कहानी है कि अगर आप 12, 15, 18 मंथ के सब्सक्रिप्शन लेते हो तो चार महीने फ्री मिलने वाला है। 24, 36, 48 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो सिक्स मंथ्स का फ्री आपको सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा मिलने वाला है, ठीक है। देखो अभी मैं बता दूं आपको कि आइकॉनिक कोर्सेस में और जो आपका प्लस कोर्सेज में अंतर क्या है। आइकॉनिक कोर्सेज में ना आपको पर्सनल मेंटर्स मिलेंगे, मतलब एक एक बच्चे के लिए पर्सनल मेंटर असाइन किए जाएंगे जो उनके सोल्यूशन मतलब उसकी प्रॉब्लम्स को देखेंगे, एक्चुअली सॉल्व करेंगे, एकेडमिक नॉन एकेडमिक प्रॉब्लम्स, ठीक है। उनके लिए जो है पेरेंट्स से भी कनेक्ट करके मतलब उनके डाउट्स वगैरह लिए जाएंगे कि बच्चे का परफॉर्मेंस क्या रह रहा है, उसके लिए स्टडी प्लानर प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। और लाइव डाउट सेशन वगैरह जो है वो तो है ही। तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में थोड़े ज़्यादा फीचर्स हैं। अच्छा एक बात और बताऊं मैं आपको कि टेन परसेंट का आपको छूट मिल सकता है इन सभी पे, चाहे आप आइकॉनिक लो चाहे आप प्लस सब्सक्रिप्शन लो। अगर आप द्रोण कोड का यूज करते हो तो अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन पे आपको किसी भी पेड सब्सक्रिप्शन पे टेन परसेंट का छूट मिल जाएगा, ठीक है। तो बेटा द्रोण कोड का जरूर से यूज कर लेना, डी आर ओ एन कोड का, ताकि आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट इस पे मिल जाए। चलो भाई, और हाँ जल्दी करना इसको, क्योंकि तेरह सितंबर तक ही ये ऑफर है, तो जल्दी करो इसको, एनरोल कर लो कोर्सेज को। आगे हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले लेवल के क्वेश्चन पे। देखो ये रहा अगला क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन जो है ना उससे थोड़ा सा हाई लेवल का है, तो अब धीरे धीरे हम लोग लेवल बढ़ाते जाएंगे और सीखते जाएंगे। देखो क्या कह रहा है। अच्छा हाँ, वो अनअकैडमी वाला डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहां से ऐप डाउनलोड आप कर लेना, ठीक है ना। चलो तो क्या कह रहा है क्वेश्चन पढ़ो कि a shopkeeper makes a profit of twenty percent on marked price after giving ten percent discount on the marked price of an item. If the marked price is one fifty, find the cost price. जरा ये लैंग्वेज थोड़ा सा घुमा फिरा करके दिया हुआ है ना, थोड़ा सा दिमाग चकरा रहा है, तो ध्यान से पढ़ो। एक दुकानदार किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट देता है, ठीक है। मान लो जी कि वस्तु का अंकित मूल्य, अच्छा वस्तु का अंकित मूल्य दिया हुआ है क्या, ठीक है। छूट देने के बाद बीस परसेंट का अंकित मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ कमाता है। यहां पे ये चीज ध्यान देने वाली है कि अंकित मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ कमाता है, यानी कि मार्क्ड प्राइस पर जो है he is earning twenty percent of profit, ठीक है। He is making twenty percent of profit on marked price, ठीक है ना। ये शायद तुम्हें दिख नहीं रहा होगा, ऊपर होगा तो मैं थोड़ा नीचे इसको कर लेता हूँ, ठीक है, और इसको मिटा देता हूँ भाई। ओ एक मिनट <laughs> एक मिनट, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है भाई, ये क्या हो रहा है, हाँ नाउ दिस इज ओके. तो देखो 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 देखो, तो मान लो कि इसका अंकित मूल्य दिया हुआ है कितना, एक सौ पचास रुपए अंकित मूल्य दिया हुआ है। आप ध्यान से समझना बेटा, अंकित मूल्य एक सौ पचास रुपए दिया हुआ है, ठीक है। एक सौ पचास रुपए में दस परसेंट की ये दुकानदार छूट दे रहा है, दस परसेंट की क्या क्या दे रहा है, छूट दे रहा है, दस परसेंट की छूट दे रहा है। बोला कि भाई साहब एक सौ पचास इस पे लिखा हुआ है, डब्बे पे, डब्बे पे एक सौ पचास लिखा हुआ है, दस परसेंट तुम छूट ले लो, यानी कि दस परसेंट छूट का मतलब कि पंद्रह रुपए छूट दे रहा है। देखो एक सौ पचास का दस परसेंट पंद्रह रुपया ही तो होगा, दशमलव को एक अंक इधर बढ़ा देंगे, पता है ना, तो पंद्रह रुपए तो होगा। वैसे भी आप परसेंट निकाल लो, एक सौ पचास का दस परसेंट निकालने के लिए दस बटा सौ कर देंगे, ठीक है, दस बटा सौ कर देंगे। ये एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो एक कैंसिल, यानी कि ये पंद्रह बचा ना, तो पंद्रह रुपए की छूट दे दिया इसने, ठीक है। तो यानी कि जब पंद्रह रुपए का छूट दे दिया, एक सौ पचास रुपए लिखा था तो एक सौ पैंतीस रुपए में उसने बेचा।
बात समझ में आ रही है? पंद्रह रुपए का छूट दे दिया, यानी कि एक सौ पैंतीस रुपए में बेचा, ठीक है। चलो जी, मान लो एक सौ पैंतीस रुपए में बेचा। अब ये कह रहा है कि shopkeeper makes a profit of twenty percent on marked price, मतलब जितना ये लिखा हुआ है ना डब्बे पे, मान लो कि ये किसका डब्बा है, मान लो कि एक बादाम का डब्बा है, मान लो क्या बादाम खाएंगे और दिमाग बढ़ाएंगे, <laughs> बादाम खा के दिमाग बढ़ाएंगे, तो बादाम का डब्बा है, इस पे एक सौ पचास रुपये लिखा हुआ है। कह रहा है कि बीस परसेंट प्रॉफिट, बीस परसेंट प्रॉफिट इसको मार्क्ड प्राइस पे मिलता है, यानी ये जो लिखा हुआ है ना इस पे बीस परसेंट का इसको प्रॉफिट मिलता है दुकानदार को। चलो जी, तो बीस परसेंट प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ, एक सौ पचास गुणे बीस बटा सौ, तभी तो बीस परसेंट का प्रॉफिट आएगा, ठीक है। एक सौ पचास गुणे बीस बटा सौ। अब देखो एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, यानी कि तीस रुपए का इसको प्रॉफिट मिल रहा है। तीस रुपए का क्या मिल रहा है बेटा, तीस रुपए का प्रॉफिट मिल रहा है, यानी कि लाभ मिल रहा है तीस रुपए का। बात आ रही है समझ में? तीस रुपए का इसको लाभ मिल रहा है। अच्छा जी, तीस रुपए का लाभ मिल रहा है और उसने बेचा कितना है, यानी कि ये विक्रय मूल्य है, ये कितना है, ये है सेलिंग प्राइस, ये है कितना सेलिंग प्राइस, यानी कि ये है बेटा विक्रय मूल्य, क्योंकि एक सौ पैंतीस रुपये में उसने बेचा, उसने दस परसेंट तो छूट दे दिया था ना, ये सेलिंग प्राइस है, ये प्रॉफिट है। अपने को क्या निकालना है, क्रय मूल्य, यानी कि कॉस्ट प्राइस निकालना है। क्या बेटा निकालना है, cost price, right, cost price, we have to calculate the cost price. तो कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए हम सभी जानते हैं कि CP is equal to SP minus profit, SP minus profit, यानी कि जो क्रय मूल्य हमारा होगा, क्रय मूल्य बराबर सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य माइनस लाभ, विक्रय मूल्य माइनस लाभ, है ना। तो विक्रय मूल्य कितना है, देखो विक्रय मूल्य है एक सौ पैंतीस, ठीक है जी एक सौ पैंतीस, और लाभ कितने का कमा रहा है, लाभ यहाँ पे देखो तीस रुपए का कमा रहा है, है ना। आ रही बात समझ में? तो लाभ तीस रुपए का मतलब एक सौ पांच रुपए हमारा क्रय मूल्य हो गया, एक सौ पांच रुपए हमारा क्रय मूल्य हो गया। बात आगे समझ में, एकदम क्लियर है ना सारी चीजें। चलो तो एक सौ पांच रुपए हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे बच्चे ये गलती करते हैं, देखो जैसे कि मान लो कि क्रय मूल्य पर वो लोग लाभ परसेंट निकालने लगते हैं, ऐसा मत करना। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जो इसको लाभ मिल रहा है ना वो मार्क्ड प्राइस पे, यानी कि जो अंकित मूल्य है उस पे बीस परसेंट का इसको प्रॉफिट मिल रहा है। आ रही है बात समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, और ये क्वेश्चन उससे अच्छा होने वाला है, पहले से अच्छा, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया है कि स्टेप बाय स्टेप हम लोग बढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। तो इसमें देखो बेटा क्या कह रहा है कि a shopkeeper a shopkeeper ma-, uh, makes a profit of twenty percent on the marked price of an item after selling it ten percent less than the marked price. Find his actual profit percentage. अब इसमें थोड़ा सा, थोड़ी सी बात इसने घुमा दी है। क्या कह रहा है, एक दुकानदार एक वस्तु को अंकित मूल्य से दस परसेंट कम पर बेचने के बाद अंकित मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ कमाता है, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। जरा समझो, हम लोग लाभ परसेंट निकालते किस पे हैं? जब भी हम लोग कोई चीज बेचते हैं, मान लो हमने बीस रुपए का खरीदा और उसको पच्चीस रुपए का बेचा, तो हमें प्रॉफिट कितने का हुआ, पांच रुपए का फायदा हो गया।
पांच रुपए का फायदा हो गया। और परसेंटेज मैं एग्जांपल दे रहा हूं, और परसेंटेज लाभ निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पांच रुपए का फायदा हुआ तो पांच को ऊपर रखा हमने, और क्रय मूल्य है बीस रुपया तो बीस को नीचे रखा और गुणे सौ कर दिया। यानी कि यहां से अगर मैं काट दूं तो बीस पंजे सौ, पांच पचे पच्चीस, यानी कि पच्चीस परसेंट का अपने को क्या हो गया, लाभ हो गया। ऐसे ही तो निकालते हैं, यानी कि जब भी हम लाभ निकालते हैं तो वो हमेशा क्रय मूल्य पे निकलता है। क्रय मूल्य तो बीस रुपए है ना, तो बीस को इसलिए हमने नीचे रखा है, वो हमेशा क्रय मूल्य पे निकलता है। तो ये एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट है, समझ रहे हो। लेकिन इसमें इसने क्या बोला कि शॉपकीपर ना बीस परसेंट मार्क्ड प्राइस पर, मार्क्ड प्राइस पर बीस परसेंट का लाभ वो ले रहा है। मतलब ध्यान से समझना बेटा, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, नोट कर लेना इसको। जैसे कि मान लो ये डब्बा है, बादाम का डब्बा, मान लो बादाम का डब्बा जिसपे सौ रुपए लिखा हुआ है, ठीक है, सौ रुपए लिखा हुआ है। तो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि ये सौ रुपए पे बीस परसेंट उसको लाभ मिलता है, यानी कि बीस रुपए का लाभ मिलता है, समझ रहे हो। लेकिन अगर ये सौ रुपए में बेच रहा है तो सौ रुपए में थोड़ी ना खरीदा है, ये मान लो सौ रुपए में बेच रहा है तो उसने सत्तर में खरीदा होगा, अस्सी में खरीदा होगा। तो मान लो अस्सी में इसने अगर खरीदा होगा तो इसका परसेंटेज जब हम लोग अस्सी रुपए में परसेंटेज निकालेंगे तो और परसेंटेज ज्यादा आएगा। अरे बात समझ में ना। तो ये ये मार्क्ड प्राइस पे परसेंटेज है, बीस परसेंट का फायदा इसको हो रहा है। लेकिन हमें एक्चुअल जब निकालना होगा ना, एक्चुअल प्रॉफिट, तो हम लोग हमेशा किस पे निकालेंगे, क्रय मूल्य पे निकालेंगे। अरे ये बात समझ में। तो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि भैया मार्क्ड प्राइस पे ना, मार्क्ड प्राइस पे वो दिया हुआ है कि बीस परसेंट का प्रॉफिट इसको मिल रहा है, अगर वो मार्क्ड प्राइस से दस परसेंट कम पे बेचता है तो उसका एक्चुअल प्रॉफिट निकालो। देखो कैसे करेंगे, पहले क्वेश्चन को तोड़ो, क्वेश्चन को तोड़ो। क्या कह रहा है कि मान लो कि ये बादाम का डब्बा, लो जी <laughs> गुरु जी को बादाम बहुत पसंद है, ये बादाम का डब्बा हो गया। ये कह रहा है कि अगर हम इसको दस परसेंट कम पे बेचते हैं, यानी इस पे सौ रुपया लिखा हुआ है, दस परसेंट कम पे यानी कि नब्बे रुपए में हम इसको बेच रहे हैं। कितने रुपए में बेच रहे हैं, नब्बे रुपए में बेच रहे हैं। अगर नब्बे रुपए में बेच रहे हैं तो हमें अंकित मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ होता है। अंकित मूल्य कितना, सौ रुपया है ना। तो अंकित मूल्य पे बेटा हमें बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी कि बीस रुपए का हमें लाभ होता है। सौ का बीस परसेंट बराबर बीस रुपए, सौ का बीस परसेंट बराबर बीस रुपए, और दस परसेंट कम पे हमने बेचा है इसको। तो यानी कि जब हम नब्बे रुपए में बेच रहे हैं तो हमें बीस रुपए का लाभ हो रहा है। यानी क्या मैं कह सकता हूं कि लाभ बराबर बीस रुपए है और ये नब्बे क्या है, नब्बे बेटा है विक्रय मूल्य, क्योंकि नब्बे रुपए में हम बेच रहे हैं, यानी कि नब्बे है सेलिंग प्राइस, ठीक है, नब्बे है सेलिंग प्राइस। अच्छा जी, अभी अगर मुझे सीपी निकालना हुआ तो हम सभी जानते हैं CP is equal to SP minus profit, यानी कि अगर हमें क्रय मूल्य निकालना हुआ तो हम जानते हैं बेटा कि सेल क्रय मूल्य मतलब विक्रय मूल्य, एक मिनट, क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य माइनस लाभ, है ना, क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य माइनस लाभ। तो विक्रय मूल्य है अपना नब्बे रुपए, ठीक है, और लाभ कमा रहा था बीस रुपए का, लाभ कमा रहा था बीस रुपए का, यानी कि सत्तर रुपए हमारा क्या हो गया बेटा, यहाँ से देखो, देखो सत्तर रुपए कितना हो गया हमारा, सत्तर रुपए क्या हो गया, ये क्रय मूल्य हो गया, है ना। अब हमें एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट निकालना है। एक्चुअल प्रॉफिट परसेंटेज अभी अभी मैंने आपको बताया था इसमें कि किस पे निकलता है, क्रय मूल्य पे निकलता है, और यहाँ पे हमने क्रय मूल्य निकाल लिया है सत्तर रुपए, ठीक है। तो अभी प्रॉफिट परसेंट निकालते हैं। परसेंट लाभ अगर हम निकालें तो परसेंट लाभ बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य, लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, गुणे सौ, है ना। तो लाभ कितना आ रहा है, अभी हमने देखा कि लाभ ये कितने का आ रहा है, बीस रुपए का आ रहा है, और क्रय मूल्य कितना है, सत्तर है, ठीक है। तो लाभ यानी कि बीस रुपए का और क्रय मूल्य सत्तर है, गुणे सौ, गुणे सौ कर देंगे, है ना। देखो आसान सी चीज तो है, ये जीरो से जीरो तुम तो गए, और ये सौ गुणे दो, दो सौ बटे सात परसेंट, दो सौ बटे सात परसेंट का हमें ये एक्चुअल प्रॉफिट है, यानी कि वास्तविक, वास्तविक लाभ प्रतिशत है, वास्तविक लाभ प्रतिशत है, यानी कि एक्चुअल प्रॉफिट परसेंटेज है, ठीक है। वो जो प्रॉफिट था ना, ये जो प्रॉफिट था बीस परसेंट, वो तो, वो तो अंकित मूल्य पे प्रॉफिट था, लेकिन एक्चुअल प्रॉफिट कहां पे निकलता है, कॉस्ट प्राइस पे निकलता है, यानी कि क्रय मूल्य पे निकलता है। आ रही है बात समझ में? तो यहां पे इस क्वेश्चन को देखो घुमा दिया था, कितना छोटा सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन क्वेश्चन की भाषा को तोड़ मरोड़ करके इसने घुमा दिया था, तो थोड़ा सा हमें समझ में नहीं आ रहा था। चलो अगर ये क्वेश्चन समझ में आया हो तो बेटा वीडियो को लाइक कर देना, आगे हम अच्छे क्वेश्चन और भी लेने वाले हैं। चलो पूरी वीडियो देखना तभी कॉन्सेप्ट तुम्हारे क्लियर होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट ये क्वेश्चन देखो कि नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, थोड़ा सा मैं इसको इधर करता हूं। A shopkeeper makes a profit of twenty percent after selling an article ten percent less than the marked price. If the cost price is one fifty then find the profit gained by the shopkeeper. क्या कह रहा है बेटा, ध्यान से पढ़ो हिंदी में। एक दुकानदार एक वस्तु को अंकित मूल्य से दस परसेंट कम पर बेचने पर बीस परसेंट का लाभ कमाता है, बीस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि क्रय मूल्य एक सौ पचास है तो प्राप्त लाभ ज्ञात कीजिए। देखो अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी हुई है जिसकी तुम्हें जरूरत नहीं है, ज्यादा जानकारी भर दिया है, ठीक है, जिसकी अपने को जरूरत भी नहीं है। जैसे देखो कह रहा है कि क्रय मूल्य दिया हुआ है, यानी कि सीपी इज ऑलरेडी गिवन, क्रय मूल्य दिया हुआ है एक सौ पचास रुपए, ठीक है। और, और उसके बाद क्या कह रहा है कि बीस परसेंट का लाभ कमाता है, बीस परसेंट का लाभ कमाता है, यानी कि ए प्रॉफिट ऑफ ट्वेंटी परसेंट, तो बीस परसेंट का लाभ कमाता है। लेकिन यहां पे ध्यान दो, पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था कि बीस परसेंट का लाभ वो कमा रहा था किस पे, जो लिखा हुआ प्राइस था, मतलब जो डिब्बे पे प्राइस लिखा हुआ था अंकित मूल्य पर, अंकित मूल्य पर, है ना। लेकिन यहां पे अंकित मूल्य नहीं दे रखा है, यहां पे कह रहा है कि बीस परसेंट का लाभ कमाता है। ये नहीं बोल रहा है कि अंकित मूल्य पे, बोल रहा है सीधा सीधा कि बीस परसेंट का लाभ कमाता है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना, आप ये समझ जाना कि आ, ये एक्चुअल लाभ के बारे में बात कर रहा है, समझ लो, मतलब क्रय मूल्य पे बीस परसेंट का लाभ कमा रहा है।
अंकित मूल्य पे नहीं ना, क्रय मूल्य पे 20 परसेंट का लाभ कमा रहा है। तो क्रय मूल्य जो है बेटा कितना दिया हुआ है, क्रय मूल्य दिया हुआ है आपका देखो कितना, 150 रुपए है ना। तो 150 पे अगर मैं लाभ निकालूं यानी कि प्रॉफिट निकालूं तो 150 का 20 परसेंट है ना, 150 का 20 परसेंट। तो यहां से देखो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल और दूसरे से दूसरा कैंसिल, यानी कि तीस रुपए का ये लाभ कमा रहा है, है कि नहीं, तीस रुपए का ये लाभ कमा रहा है, ठीक है। तो लाभ ही तो निकालना है, find the profit gain by the shopkeeper, तो ये तीस रुपए ही हमारा सही आंसर हो गया, ठीक है। अब यहां पे एक चीज देखो कि इसकी कोई जरूरत ही हमें नहीं पड़ रही है, जो ये डिस्काउंट दे रहा है ना, मतलब टेन परसेंट कम पे बेच रहा है, इसकी कोई जरूरत ही नहीं पड़ रही है। तो इस तरह से जबरदस्ती का इंफॉर्मेशन गुड़ेस रखा है इसमें, जबरदस्ती का इंफॉर्मेशन डाल रखा है जिसकी हमें जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो इस तरह की चीजों से बचना है, कंफ्यूज नहीं होना। बच्चे सोचते हैं कि भाई ये कहीं ना कहीं यूज होगा, नहीं होता है किसी किसी क्वेश्चन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखो, ये लास्ट क्वेश्चन है। A shopkeeper makes a profit of 20% after selling an item 10% less than the marked price. If the cost price is 150, find the marked price. एक दुकानदार एक वस्तु को अंकित मूल्य से 10% कम पर बेचने पर आ, कम पर बेचने पर 20% का लाभ कमाता है। यदि क्रय मूल्य 150 है तो अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। जरा बात को समझना, बात को समझना बेटा, क्या कह रहा है कि अंकित मूल्य हमको निकालना है, मतलब डब्बे पे कितना लिखा हुआ है ये हमको नहीं पता है, यही निकालना है, ठीक है ना। और क्रय मूल्य कह रहा है 150 है, तो क्रय मूल्य यानी कि 150 बराबर सीपी है, यानी कि क्रय मूल्य है। 150 बराबर क्या है बेटा, क्रय मूल्य है, ठीक है। 150 बराबर क्रय मूल्य है। कह रहा है कि अंकित मूल्य से 10% कम पर बेचने पर 20% का लाभ कमाता है, 20% का लाभ कमाता है। अच्छा एक बात समझो कि अगर क्रय मूल्य 150 है तो 20% का लाभ अगर मैं निकालूं तो क्रय मूल्य पे ही तो निकालूंगा, क्योंकि यहां पे कहीं नहीं दिया हुआ है कि अंकित मूल्य पर 20%। जब भी ये ना दिया हो तो आपको बाय डिफॉल्ट क्या समझना है कि क्रय मूल्य पे ही लाभ आपको निकालना है, ठीक है। तो पंद्रह एक सौ पचास का बीस परसेंट अभी हमने निकाला था कि तीस रुपया होता है, देखो यहां से निकाला था ना, क्यों बार बार वही चीज निकालना, कहाँ निकाला था हमने, कहीं तो निकाला था यार, वैसे भी निकाल सकते हो ना, वैसे भी निकाल सकते हो। 150 का 20 परसेंट निकालने में क्या है, 150 लिखो और बीस बटे सौ कर दो, बीस बटे सौ कर दो, इसका आंसर आ जाएगा आपका तीस। तो तीस रुपए का ये लाभ कमा रहा है, ठीक है, तीस रुपए का ये लाभ कमा रहा है, देखो तीस रुपए का लाभ कमा रहा है। चलो जी, तो 150 में जब ये बेच रहा है ना तो तीस रुपए का लाभ कमा रहा है, समझ रहे हो। तो अगर आ, नहीं नहीं एक सौ पचास रुपए में वो खरीदा और उसने तीस रुपए में तीस रुपए लाभ कमाए और फिर उसको बेच दिया, तो हमें यहां पे बेटा निकालना है, यहां पे हमें निकालना है विक्रय मूल्य। क्या निकालना है, विक्रय मूल्य, यानी कि सेलिंग प्राइस निकालना है। और सेलिंग प्राइस हम सभी जानते हैं कि सीपी प्लस प्रॉफिट होता है, यानी कि क्रय मूल्य क्रय मूल्य प्लस लाभ होता है सेलिंग प्राइस बराबर, है कि नहीं? क्रय मूल्य प्लस लाभ। क्रय मूल्य कितना है? 150, तो क्रय मूल्य है बेटा 150 और लाभ कितना कमाया? 30 रुपए, तो 150 प्लस 30 यानी कि 180 रुपए, एक सौ अस्सी रुपए। विक्रय मूल्य कितना हो गया? 180 रुपए। सेलिंग प्राइस कितना हो गया? 180 रुपए। अब बटा बात ध्यान से समझना, कह रहा है कि अपने को अंकित मूल्य निकालना है जो कि नहीं पता है, लेकिन बेचा गया है 150, 180 रुपए में। बेचा कितने में गया है? 180 रुपए में। डिब्बे पे तो कुछ और लिखा होगा ना, कह रहा है कि 10% कम पे बेचता है। देखो ग्राहक आया, ग्राहक ने उससे क्या बोला, उसने बोला नेगोशिएशन किया कि भाई साहब 5% यार कम दे दो, नहीं ऐसे नहीं चलेगा। दुकानदार ने बोला नहीं 5% हम कम देंगे, उसने बोला नहीं थोड़ा और दे दो यार, 10% दे दो, चलो मान गया ठीक है, 10% जो है कम पे बेच दिया उसने। तो इस पे तो कुछ और लिखा होगा ना, इस पे कुछ और लिखा होगा। 10% कम पे बेचने के बाद 180 रुपए में बिक रहा है वो चीज, समझ रहे हो? तो जो लिखा है वो निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि 100% तो पूरा होता है, 100% इस पूरे डब्बे पे लिखा हुआ था ना 100%, इसमें 10% इसने छूट दे दिया, यानी कि 90% पे वो बेच रहा है। 90% पर क्या कर रहा है बेटा, 90% पर बेच रहा है, 90% पे बेच रहा है ना, ठीक है, 90% पे बेच रहा है। तो अगर 90% की वैल्यू ध्यान से देखो, 90% की वैल्यू 180 है, यहां पे देखो 90% की वैल्यू ही तो है 180, क्योंकि 10% की छूट दे दिया है इसने। देखो यहां पे लिखा हुआ है कि 10% less than the mark price, मतलब 10% कम पर बेचने पर। तो 90% की वैल्यू 180 है, तो 100% की वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 180 में 90 का भाग देंगे और 100 का गुणा कर देंगे। आ रही है बात समझ में? देखो 90% की वैल्यू कितनी है 180, तो 100% की वैल्यू निकालने के लिए जितना था उससे भाग देंगे और जिसका निकालना है उससे गुणा कर देंगे, ठीक है। 90 दूना 180 और 2 गुणे 100 बराबर 200, यानी कि 100% की वैल्यू मतलब इस पे कितना लिखा था, इस पे तो लिखा था डिब्बे पे बेटा 200 लिखा था। क्या बात समझ में आ गई? डिब्बे पे कितना लिखा था, 200 लिखा था, यानी कि अंकित मूल्य कितना हो गया 200 रुपए। अब जरा क्वेश्चन को वापस से बिठाते हैं, मान लो 200 रुपए लिखा था, 10% छूट दे दिया तो 180 रुपए में बेच दिया, ठीक है। 180 रुपए में अगर बेचा और कह रहा है कि क्रय मूल्य 150 रुपए है, तो 150 रुपए में 20% का इसको अगर हम प्रॉफिट दें तो 150 का 20% बराबर 30 है कि नहीं, 150 का 20% बराबर 30, तो 150 और 30 मिलकर 180 तो हो रहे हैं। आ गया ना क्वेश्चन, एकदम फिट बैठ गया। चलो उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें तुम्हें समझ में आई होंगी। बिल्कुल बेसिक से मैंने उठाया और इस लेवल तक के क्वेश्चन पे मैं, मैंने तुम्हें ला करके पटक दिया। तो इस वीडियो को रिपीट, रिपीटेडली देखना है, अगर कुछ चीज इसमें समझ में नहीं आई है तो समझते हुए उसको चलना है, ठीक है ना। और अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हो तो हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, आप द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे sainik school के भी Courses हैं एंड इसके अलावा नवोदय विद्यालय के मॉडल पेपर्स वगैरह सारी चीजें हैं। अर्जुन बैच हमारा नया बैच है जो कि नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम के लिए हमने चलाया है। इसके अलावा sainik school का भी कोर्स है और 50 मॉडल पेपर की सीरीज है, 10 मॉक टेस्ट है। सो what ever you need आप यहां से ले सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। आपसे मिलेंगे इसी तरह के धमाकेदार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।